नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel health corner में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कोफलेट सिरप के बारे में। तो इसकी पूरी जानकारी जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखना न भूलें। दोस्तों, ये जो कोफलेट सिरप है वो हिमालय ड्रग्स कंपनी का एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है और इसके कंटेंट की जो क्वांटिटी है वो हंड्रेड एमएल की है। मार्केट में बहुत सारे प्रकार की कफ सिरप अवेलेबल होती है, पर वो सब एलोपैथिक होती है, यानी कि उसमें कोई ना कोई प्रकार के केमिकल्स का इस्तेमाल किया गया होता है। पर ये जो Koflet cough syrup है वो एक आयुर्वेदिक चीज़ों से बनाया गया है, इसमें कोई भी तरह के केमिकल्स का यूज़ नहीं किया गया। सिर्फ आयुर्वेदिक पौधों के डिफरेंट पार्ट को यूज़ करके इस सिरप को बनाया गया है। अब बात करते हैं इसके यूजेस की, तो ये सिरप ड्राई कफ और इरिटेटिव कफ को दूर करने में मदद करता है। इरिटेटिव कफ यानी कि जब हम बात करते होते हैं तब बात करते समय हमारे गले में खराश जैसा लगता है, रुक रुक के बोलना पड़ता है। तो इस तरह की इरिटेशन को दूर करने में ही और गले में जो इन्फेक्शन होता है उनको दूर करने में ये सिरप बहुत अच्छी रहती है। दोस्तों, अगर ये सिरप को आपको ख़रीदना है तो ये सिरप आपको कोई भी मेडिकल स्टोर में सेवेंटी फाइव रुपीज़ में मिल जाएगी। और ख़ास बात ध्यान रखिएगा, इसको ख़रीदते समय इसकी एक्सपायरी चेक करना न भूलिएगा। बात करते हैं इसको कैसे इस्तेमाल करना है, तो आप जब भी इसको इस्तेमाल करें तभी उसको अच्छे से एक बार सेक कर लें। उसके बाद इसको आप उम्र के मुताबिक ले सकते हैं, जैसे कि तीन से बारह साल की उम्र के बच्चों के लिए डेढ़ से एक चम्मच थ्री टाइम्स यूज़ करना है, यानी कि सुबह को, दोपहर को और रात को। और बारह से ऊपर उम्र वाले इसको एक से दो चम्मच थ्री टाइम्स यूज़ कर सकते हैं। ध्यान रखिए, बच्चों को डॉक्टर की सलाह के मुताबिक ही दवाई लेनी है। दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू. ऐसे ही हेल्थ से रिलेटिव वीडियोस को देखने के लिए मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करना न भूलें।